ऑल दोस्तो आपका अपने चैनल Computer बाबा में स्वाध़त है दिनके बचचुके हैं 10 और ये समय है क्या है मेरे दोस्तों ये समय है Computer बाबा से Short Trick सीखने का तो आज की जो Short Trick है मेरे दोस्तों बहुत लिए धमाकेदार Short Trick है इससे पहले हमने क्या पढ़ा कि pen drive के pen drive में कैसे हम लोग अपनी photo को लगाते थे ठीक है आज हम लोग सीखेंगे कि कैसे हम लोग किसी folder में मलब अपने किसी भी folder में क्या कर सकते हैं कोई भी image लगा सकते हैं तो ये image कैसी लगाई जाएगी बट ये बिलकुल अलग है pen drive में जो लगा के मैंने दिखाया था वो अलग trick थी और ये folder में लगाने वाजी जो trick है मेरे दोस्तों ये बिलकुल अलग trick है ये भी धमाकेदा ट्रिक है ये trick किसलिए यूज करते हैं ये trick इसलिए यूज करते हैं मेरे दोस्त कि मुझे पता चल जाए कि इस folder में क्या है उसको बगार open किये हुए जैसे मुझे करना है कि ये music की file है तो उसमे music का logo लगा दिया उसमें वीडियो की file होनी चाहिए तो वीडियो का logo लगा दिया उस तरीके से मेरे दोस्त यहाँ पर कर सकते हैं आईए जानते हैं मेरे दोस्त कैसे करेंगे इसको सबसे पहले क्या है आप कोई भी logo ले लेंगे जैसे मैंने क्या है ये YouTube का एक logo ले लिया है किसका ले लिया है एक YouTube का logo ले लिया है आप लोग YouTube से lecture पढ़ते रहते हो तो आप YouTube की वीडियो को download कर सकते हो इसलिए मैंने क्या किया एक YouTube का logo ले लिया थीक है इसको मैं क्या करूंगा इसको मैंने right click किया और right click करने के बाद इसको open width पे कया और open width पे मैंने क्या कर दिया इसको paint पे खोल लिया किस पे खोल लिया paint पे खोल लिया अब देख रहो ये एक logo आ गया है, क्या गया है, logo आ गया है, तो logo को हमने क्या किया, इसको select किया, और select all कर लिया, और उसके बाद मैं कहा गया, resize में गया, कहा गया, resize में गया, और यहाँ पे मैंने pixel को लिया, और जो इसका pixel है, वो में कितना रख दूँगा, 60, 60 आप इसका pixel select होगे, और maintain expect ratio पे click करोगे, और ok कर दोगे, यह आप का क्या हो गया, logo हो गया, क्या हो गया, मेरे दोस्तों, logo हो गया, आप इसको भी ऐसे ही, यहां तक क्या कर लोगे मेरे दोस्तों, इसको ऐसे फाइल में जाने के बाद इसको save as करोगे save as करने के बाद आपने इसको कहा रखना है desktop पे रखना है तो आप इसको लिख लोगे bitmap पे लोगे 24 bit bitmap पे इसको select कर लोगे और इसका क्या नाम रखोगे इसका जो नाम रखोगे आप दोस्त वो youtube.ico ico क्यो रखा ico इसलिए रखा क्योंकि यह icon का file extension name है किसका icon का file extension name है और इसको मैंने क्या किया desktop पे क्या कर दिया save कर दिया इस पे लेखा any transparency will be lost if you save this document तो यहाँ पे क्या कर दोगे ok कर दोगे ok करने के बाद आपने यहाँ पे cancel कर दिया उसके बाद क्या करोगे मेरे दोस्तों एक हमने यहाँ पे क्या किया folder को create कर लिया एक folder को यहाँ create कर लिया और इस पे हमने क्या किया right click किया और properties में गए properties में जाने के बाद हम लोग कहा जाएंगे customize में जाएंगे customize में जाने के बाद हम लोग जाएंगे change icon पे जाएंगे change icon के बाद यहाँ पे look for icon in this file इसमें आपको बहुत सारे icon जिक रहे हैं बट हम क्या करेंगे हमको YouTube का icon लेना है तो browser पे click करेंगे और browser पे जाके हम लोग desktop पे जाएंगे और desktop पे जाने के बाद वो browser हमको यहाँ पे क्या है show करेगा और यहाँ पे हमने क्या किया ok कर दिया और इसको यहाँ पे क्या कर दिया ok करके apply किया और then ok किया अब मेरे दोस्त देख रहे हो हमने क्या किया यहाँ पे YouTube का logo लगा दिया किसका लगा दिया YouTube का logo लगा दिया तो इसी तरगे से आप कोई भी लोगो लगा सकते हो यहां तक अपनी कोई भी इमेज लगा सकते हो कहीं यह आप ओ ट्रिक मेरे दोस्तों पसंद आई हो तो इसे लाइक करे, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और अब हम लोग कितने बज़े बिलेंगे, बारा बज़े बिलेंगे जहां पर हमारी टिपल सी की क्लास चल लएए, बेसिक से कंप्यूटर की वहाँ पर बेसिक से क्लास चल लएए, तो उसे जॉइन करना ना भूले और रात में हम लोग 10 बज़े कहां मिलते हैं, प्रिवियस एर पेपर में मिलते हैं जहां पर आज हम लोग विहार बिलेंटन का पार्ट टू डिसकस करेंगे चलिए, अब हम लोग मिलते हैं 12 बज़े, बाबाई, टेक केर